दोस्तों आप सबका आज की इस धमाकेदार video में। इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ DMU versus LSA cricket match के फैंटेसी टीम के बारे में। सो video को पूरा एंड तक देखिएगा, तभी आपको हर एक अपडेट के बारे में पता चल पाएगा। pitch report कैसी है, प्लेइंग इलेवन कौन से होने वाले, इंजरी अपडेट क्या क्या है और कैप्टन किसे बनाना है, वाइस कैप्टन किसे बनाना है, टीम में कितने ऑलराउंडर लेने हैं, कितने बैट्समैन लेने हैं, हर एक चीज़ डिटेल में पता चल जाएगी। तो video को पूरा एंड तक देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं इस इंटरेस्टिंग video की। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं DMU vs LSA के बीच में ये मैच होने वाला है और ये इस टूर्नामेंट का एक सौ अड़तीसवां मैच है जो आज 27 सितंबर को पेरेरी व्यू यूएसए में खेला जाएगा। ये मैच साढ़े आठ बजे शुरू होगा। सो, अभी अगर अपन इस मैच का प्रीव्यू चेक करें तो आप देखिए DMU टीम ने पिछले मुकाबले में डीजीआई टीम के खिलाफ पाँच विकेट से जीत दर्ज की थी और ये DMU टीम की टूर्नामेंट की आठवीं जीत है। वह सोलह अंकों के साथ अंक तालिका में पहले स्थान पर है। नौमान अनवर, हमाद आजम ने DMU टीम के लिए अच्छा प्रदर्शन किया है। LSA टीम ने अपने पिछले मुकाबले में एमसीएस टीम को सात विकेट से हराया है और वह ग्यारह अंकों के साथ अंक तालिका में चौथे स्थान पर पहुंच गई है। LSA टीम की तरफ से पिछले मुकाबले में मिलिंद कुमार ने 72 रन की नाबाद पारी खेली थी तथा शुभम रंजने ने भी ऑलराउंडर प्रदर्शन करते हुए 21 रन बनाए और दो विकेट लिए। सो, दोनों टीमें इस मुकाबले में अपनी जीत को बरकरार रखने की कोशिश करने वाली है। सो, कांटे की टक्कर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। मौसम रिपोर्ट की बात करते तो आसमान में हल्के बादल छाए रहेंगे, परंतु बारिश होने की संभावनाएं बिल्कुल नहीं है और तापमान 26 डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद है। pitch report में आपको बता दूं, यहाँ पे ध्यान से देखिए, गेंदबाजों के लिए अनुकूल है ये पिच और शुरुआत में तेज गेंदबाजों को काफ़ी मदद मिलेगी। पिछले पांच मुकाबलों में तेज गेंदबाजों ने उनसठ में से सैंतीस विकेट लिए। पहली पारी का जो औसत स्कोर है वो 115 रन का है और पहली पारी में बल्लेबाजी यहाँ पे थोड़ी सी मुश्किल नजर आई है। लक्ष्य का पीछा करते हुए जो रिकॉर्ड हमें यहाँ पे देखने को मिले वो आप देख सकते हैं। दूसरी पारी में बल्लेबाजी थोड़ी आसान है, इसलिए यहाँ पर लक्ष्य का पीछा करते हुए 60 परसेंट मुकाबले जीते गए। सो प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं तो देखिए DMU की DMU की तरफ से जो प्लेइंग इलेवन है उसमें रोमन सही रोमन रईस, हमाद आजम जो कि कप्तान है, एंड्रीज गॉन्स, नौमान अनवर, एहसान आदिल, अली शेख, नौस्थुस केंजीगे, सुजीत गोड़ा, प्रथमेश पवार जो कि विकेट कीपर है, निदाद निदान निम्बालकर, मनसब गिल। सो ये DMU की टीम हमने यहाँ पे देखी। अब LSA की टीम अपन यहाँ पे देख लेते हैं जो कि ग्राउंड पे खेलने वाली है। सिद्धेश पठारे जो कि कैप्टन रहने वाले हैं इनके, सायन जहांगीर जो कि विकेट कीपर है, नीतीश कुमार, मिलिंद कुमार, शुभम रंजने, रुविंदु गुनासेकरा, हिरल पटेल, हमजा खालिद, लक्ष्य पारेख, श्रेयान सतीश और करण पटेल। अब यहाँ पे ड्रीम टीम टॉप पिक्स की बात करते हैं तो कुछ खिलाड़ी डीएमयू टीम की तरफ से बताऊंगा, कुछ खिलाड़ी एलएसए टीम की तरफ से बताऊंगा जो कि ड्रीम टीम के लिए टॉप पिक्स रहने वाले हैं। इनको अगर आपने टीम ने नहीं, टीम में नहीं लिया तो फिर कोई मतलब ही नहीं है टीम बनाने का। सब देखिए यहाँ पे सबसे पहले डीएमयू टीम की तरफ से तीन खिलाड़ी देखते हैं। नौमान अनवर, ये टीम के सलामी बल्लेबाज है और पिछले मुकाबले में 35 रन बनाए, दो विकेट लिए, तो इस मैच में ये कप्तान के तौर पे अच्छा विकल्प है। हमाद आजम, ये डीएमयू टीम के कप्तान है और इन्होंने पिछले मुकाबले में दो विकेट लिए, साथ ही ये बल्ले से भी अच्छा योगदान देते हैं। थर्ड प्लेयर है एहसान आदिल, ये पिछले मुकाबले में 3.5 ओवर में 12 रन देकर दो विकेट ले चुके थे, इस मैच में भी अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। अब बात करते हैं एलएसए टीम की तरफ से तीन खिलाड़ियों की। सो मिलिंद कुमार, ये तीसरे नंबर पे बल्लेबाजी करने आते हैं, पिछले मुकाबले में 50 गेंदों में बहत्तर रन की नाबाद पारी खेली है। शुभम रंजने एलएसए टीम के प्रमुख ऑलराउंडर है, पिछले मुकाबले में इन्होंने 21 रन बनाए और दो विकेट लिए। इस मैच में भी बल्ले और गेंद दोनों से अच्छा योगदान दे सकते हैं। रुविंदु गुनासेकेरा एलएसए टीम की तरफ से एक और अच्छा विकल्प रहेंगे, पिछले मुकाबले में इन्होंने 23 रन बनाए और एक विकेट लिया है। अब बात करते हैं DMU versus LSA minor league cricket 2023 के कप्तान और उप कप्तान के विकल्प की। सो देखिए कप्तान के लिए दो विकल्प है हमारे पास और उप कप्तान के लिए भी दो विकल्प है। कप्तान के तौर पे मिलिंद कुमार एंड शुभम रंजने अवेलेबल है। सो मिलिंद कुमार I think मुझे यहाँ पे वन ऑफ द बेस्ट लग रहा है। इसके अलावा नोमान अनवर एंड नीतीश कुमार आपको उप कप्तान के लिए सेलेक्ट करने हैं इनमें से एक। अब मैं आपको बताता हूँ dream 11 टॉप पिक्स, यानी कि dream 11 की जो टीम आप बना सकते हैं वो यहाँ पे बना के बता देता हूँ। सिर्फ और सिर्फ dream 11 के लिए नहीं, जितने भी फैंटेसी ऐप है उन सभी एप्लीकेशंस में आप ये टीम बना सकते हो। सो यहाँ पे देखिए dream 11 team वन। अब विकेट कीपर देखिए एंड्रीज गॉस, बल्लेबाज के तौर पे नौमान अनवर और नीतीश कुमार को आप ले सकते हो। ऑलराउंडर के तौर पे हमाद आजम, अली शेख, मिलिंद कुमार, शुभम रंजने को आप ले सकते हो। गेंदबाज के तौर पे एहसान आदिल, रोमन रईस, नोस्थुस केंजिगे और पवन सुयाल को आप ले सकते हो। अब dream 11 team टू की बात करते हैं। सो बेसिकली आप मल्टीपल टीम बना सकते हो इन प्लेटफॉर्म पे, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। सो अब यहाँ पे एक और टीम में आपको बताना चाहूँगा। सो आप देखिए यहाँ पे एंड्रीज गॉस और सायन जहांगीर दोनों विकेट कीपर बल्लेबाज हैं। अब डायरेक्ट बल्लेबाज की बात करें तो नौमान अनवर, नीतीश कुमार, कोरी एंडरसन।
और ऑलराउंडर की बात करते हैं हमाद आजम, अली शेख, मिलिंद कुमार, शुभम रंजने। अब बात करते हैं गेंदबाज की, तो नोस्तुस केंजिगे, पवन सुयाल, ये गेंदबाज हमें नजर आते हैं। अब यहाँ पे विशेषज्ञ की क्या सलाह है इस मैच के बारे में, वो भी आपका जानना बहुत जरूरी है। सो देखिए, इस मैच में LSA टीम का पलड़ा थोड़ा भारी है। नोमान अनवर, नीतीश कुमार इस मैच में ग्रैंड लीग में कप्तान और उपकप्तान के लिए अच्छा विकल्प है। इसके अलावा LSA टीम के मैच जीतने की संभावनाएं भी यहाँ पे ज़्यादा नज़र आ रही है, क्योंकि LSA टीम अपने आप में काफ़ी ज़्यादा मजबूत यहाँ पे नज़र आ रही है। अब जो चीज़ें मैं आपको बताना चाहता हूँ उनको ध्यान से दीजिए। ये फोटो आपने हमेशा यहाँ पे देखा होगा कई बार। इसके अंदर बेसिकली यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना रहता है कि कितने आपको बैट्समैन चाहिए, कितने बॉलर चाहिए, कितने ऑलराउंडर चाहिए। विकेट कीपर तो बेसिकली अगर आप एक भी लोगे तो चल जाएगा, उसमें कोई बहुत ज़्यादा इश्यू नहीं होता है। लेकिन बैट्समैन, ऑलराउंडर एंड बॉलर्स, इनमें सबसे ज़्यादा लोग कंफ्यूज रहते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमने जो पहली टीम बनाई उसमें आप देखिए, पहले दो हमने बल्लेबाज लिए, चार हमने ऑलराउंडर लिए एंड चार हमने बॉलर्स लिए, एक विकेट कीपर लिया, तो ग्यारह पूरे खिलाड़ी हो गए। अब यहाँ पे क्या सिनेरियो रहा उसको ध्यान से देखते, दो विकेट कीपर हमने उठाए सेकंड टीम में और तीन बल्लेबाज हमने उठाए, चार हमने ऑलराउंडर लिए, दो हमने गेंदबाज लिए। सो इस टाइप से इस टीम को हमने क्रिएट किया। तो अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किन के ऊपर जो है भरोसा करते हो, किन के ऊपर एनालिसिस आपको सही रास्ता दिखाती है। सो अब video अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो video को लाइक करिए, साथ ही इसी तरह से हर एक फैंटेसी मैच के अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। अब से आने वाले समय में हर एक फैंटेसी मैच का अपडेट आपको इस चैनल के ऊपर मिलता रहेगा। साथ ही ऑनलाइन अर्निंग के रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोज मैंने बना के रखे, ऑलमोस्ट 500 के अबव वीडियोज आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे, चेकआउट करिए और उनको देखिए फ्रेंड्स।